अगर आप भी मेरी तरह Google Chrome यूज़ करते हैं अपनी कॉप्यूटर में और आप ये फिल करते हैं कि कई बार जो है Google Chrome क्रैश हो जाता है या फिर स्लो चल रहा है तो आप Google Chrome का एक क्लिनप टूल आता है उसको यूज़ करके आप चेक कर सकते हैं कि कहीं आपके कम्पूटर में को इस तरह से बिहेव कर रहा है तो इसके लिए आपको क्या करना है वो मैं बताता हूं आपको Google Chrome ओपिन करना है ओपिन करने के बाद यहां आप टॉप राइट कॉर्णर में देखिए यहां पर क्लिक करना है और सेटिंग्स पर जाना है सेटिंग्स में आने के बाद जो है एडवांस को ओप्शन मिलेगा आपको इसे क्लिक करना है एडवांस पर क्लिक करते ही आप और एदन नीचे आ जाईए और लाश में आपको दिखेगा क्लीन अप कंप्यूटर का ओप्शन इसको क्लिक करें यहां पर आप जब क्लिक करेंगे तो यहां पर एक फाइंड का ओ तो यहां से पता चल जाएगा आप इसको find पे क्लिक करेंगे तो यह scan करेगा तो find पे क्लिक करते हैं तो देखिए find पे जैसे मैंने क्लिक किया यह harmful software को चेक करना start कर दिया है तो यह थोड़ा सव टाइम लगेगा कुछ मिनटों का scan करने में और scan करने के आपको रिपोर्ट देगा अगर कुछ issues से इसको मिलेंगे मान दीजिए कोई आपने ब्राउजर के extension इंस्टॉल किया हुआ है या फिर कोई एक ऐसा software इंस्टॉल किया हुआ जिसके वजह से Google Chrome ठीक से काम नहीं कर रहा है तो वह आपको यहां लिश्ट में दिखा देगा और अ तो यह कुछ दो मिनिट टाइम लगा है मेरे कंप्यूटर में scanning करने के लिए और इस तरह से आप देखे रिजल्ट आ गया है कि नो हामफुल software फांट मतलब कोई भी नुकसान दायक software इसको नहीं मिला तो मेरे कंप्यूटर जो है ठीक है और Google Chrome भी मुझे सही से काम करता अबडेट करने की जरुवत है अब अबडेट कर देंगे तो आपको यह option दिख जाएगा तो इस तरह से आपको एक तरीका समझ में आ गया होगा कि अगल Google Chrome जो है ठीक से काम नहीं कर रहा तो Google Chrome के द्वारा दिया गया यह cleanup टूल जो है आप यूज कर सकते हैं और अपने computer कर स्क्यान करके Google Chrome का जो भी issues हैं उसको आप fix कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो में यह जदा ही आपको यह वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट के तुरूँ शेयर कीजिए और यह चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इस तरह की जो वीडियो हैं आगे भी मिलती रहे और आज की इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया